नमस्ते दोस्तों, आज मैं बनाने वाली हूँ एकदम अलग और बिल्कुल अनोखे तरीके से गोभी आलू का चटपटा टेस्टी और एकदम स्वादिष्ट सब्जी। तो चलिए बिना देर के इस टेस्टी सब्जी को बनाना शुरू करते हैं। तो सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर एक फूलगोभी को अच्छे से धो करके साफ़ कर ली थी और इसके फूल को अलग काट ली थी और इसके डंठल को भी पत्ता सहित छोटे-छोटे टुकड़ों में काट करके रख ली थी। इसके बाद मैं यहाँ पर चार छोटे साइज के आलू को भी छील करके छोटे-छोटे टुकड़ों में काट करके रख ली थी। तो चलिए अब हम चलते हैं चूल्हे की तरफ। तो सबसे पहले चूल्हा पर एक कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई में डाल देंगे एक चम्मच के करीब सरसों का तेल, या फिर आप जो भी कुकिंग ऑयल खाना पसंद करते हैं उसका यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल को हल्का सा गर्म हो जाने के बाद हम इसमें गोभी डाल देंगे। तो आधा गोभी डालकर इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें बचे हुए गोभी के डंठल को भी डाल देंगे। डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर दो से तीन मिनट तक बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। तो गोभी को यहाँ पर हल्का सा फ्राई करने से ये होगा, ये खाने में फीका फीका नहीं लगेगा। तो अब यहाँ पर देखिए गोभी हल्का सा फ्राई हो गया है। तो इसे निकाल करके किसी प्लेट में रख लेंगे और फिर से कढ़ाई में डालेंगे तेल। तो यहाँ पर बस थोड़ा सा ही तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा और एक मीडियम साइज के प्याज को इस तरह से लच्छा में काट करके, या फिर यहाँ पर आप प्याज को बारीक भी काट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। तो लच्छे डालने के बाद इसको तेल में अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे चलाते हुए हल्का सा भूनेंगे। तो हमें यहाँ पर प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इसको हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है। जब प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट। अगर आप अदरक लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, या फिर आप इसमें टमाटर का भी प्यूरी डाल सकते हैं। डालने के बाद अब पेस्ट को तेल में अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे चलाते हुए हल्का सा भुनेंगे ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। और अदरक लहसुन का पेस्ट डालने से सब्जी भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैं यहाँ पर इसको हल्का सा भून ली हूँ। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ बाकी का मसाला ताकि सब्जी एकदम टेस्टी और चटपटा बन कर के तैयार हो।
तो पहले मैं इसमें डाली हूँ एक से डेढ़ चम्मच सारे साबुत मसाला का मिक्स पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो साबुत मिक्स पाउडर डालने के बाद मैं इसमें अलग से जैसे धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर या गरम मसाले वगैरह नहीं डालूँगी, क्योंकि ये सारे मसाला एक साथ ही मिक्स है। डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब इन सारे मसाले को चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर एक मिनट तक पका लेंगे। इसके बाद अब हम मसाला में डालेंगे थोड़ा सा पानी, यानी आधा कप के करीब। तो थोड़ा सा पानी डालने से मसाले में ये फ़ायदा होगा, एक तो मसाले भी अच्छे से मिक्स होगा और हमने जो इसमें कुछ मसाले का सूखा पाउडर डाले हैं वो भी एकदम अच्छे से फूल जाएगा। तो पानी डालकर पानी को मसाला में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम मसाले को चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक और भुनेंगे, क्योंकि जितना अच्छे से आप मसाले को भूनिएगा आपका सब्जी उतना ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो हमने यहाँ पर मसाले को लगभग दो मिनट तक भून लिए हैं। अब हम इसमें आलू भी डाल देंगे, क्योंकि आलू को पकने में थोड़ा सा वक्त लगता है, तो इसीलिए आलू को मसाला में यहीं पर डाल देंगे, ताकि जब तक हम मसाला को पकाएंगे तब तक आलू भी साथ में थोड़ा बहुत पक जाएगा और बाकी का जो बच जाएगा हम उसको ग्रेवी में पका लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक डालने के बाद नमक को मसाले में अच्छे से मिक्स करेंगे और अगर आप चाहे तो यहाँ पर आलू को फ्राई करके भी ले सकते हैं। अगर नहीं भी फ्राई करेंगे तो इस तरीके से हमारा दोनों काम एक साथ ही हो जाएगा, मसाला भी पक जाएगा और साथ में आलू भी, और इस तरीके से हमारा टाइम भी कम ही लगेगा। तो आलू डालने के बाद मैं मसाला को आलू के साथ लगभग एक मिनट तक पकाई थी। अब हम इसमें गोभी भी डाल देंगे, क्योंकि गोभी को भी पकने में टाइम लगेगा। तो अब गोभी डालकर गोभी को मसाले में अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे चलाते हुए मसाला के साथ थोड़ा देर तक पका लेंगे, ताकि गोभी के अंदर तक मसाला का फ्लेवर जाए और ये खाने में फीका ना लगे। और अगर आप पहले ही गोभी आलू को अच्छे से फ्राई कर लिए हैं तो आप मसाला में ग्रेवी डालकर डायरेक्ट इसको ग्रेवी में डाल सकते हैं, बिना इसको मसाला के साथ फ्राई किए। तो देखिए मैं यहाँ पर सारे चीज़ को मसाला के साथ एकदम अच्छे से फ्राई कर ली हूँ। तो अब हम इसमें डालेंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो मैं यहाँ पर ग्रेवी के लिए दो कटोरा पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आपको जितना ज़रूरत हो उस हिसाब से यहाँ पर पानी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। पानी डालने के बाद पानी को एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब ग्रेवी को तीन से चार मिनट तक एकदम अच्छे से उबालेंगे। तो तीन से चार मिनट में अब सारा चीज़ बढ़िया से पक जाएगा। दोस्तों, अगर आज की ये छोटी सी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ताकि आपको हर दिन नई नई रेसिपी देखने को मिले। तो मैं इसे तीन से चार मिनट तक ढककर अच्छे से पका ली थी। तो चलिए अब हम एक बार सब्जी को चला करके चेक कर लेते हैं। तो अब सब्जी में ग्रेवी एकदम परफेक्ट है, हमें सब्जी में ग्रेवी इतना ही रखना है। तो चलिए अब हम आलू को भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आलू और गोभी भी देखिए एकदम अच्छे से पक गया है। तो लीजिए दोस्तों, आज का हमारा एकदम चटपटा टेस्टी आलू गोभी की सब्जी बनकर तैयार है। आप इस सब्जी को रोटी या चावल के साथ मज़े से खा सकते हैं।